केजरीवाल अब जेल की सलाखों के पीछे है और न जाने कब तक वो जेल की सलाखों के पीछे रहने वाले हैं। इसे देख बहुत से सवाल उठ रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो यही है कि क्या केजरीवाल ईडी को जांच में सपोर्ट नहीं कर रहे हैं या कोई और वजह है। खैर, इसके बाद तो एक और हैरान करने दे, कर देने वाली बात सामने आई है। अरविंद केजरीवाल को जब सोमवार को कोर्ट में पेश किया गया तो इस दौरान ईडी ने भरी अदालत में ये कहकर सबको चौंका दिया कि केजरीवाल ने पूछताछ में बताया कि दिल्ली शराब घोटाले का बड़ा आरोपी विजय नागर उन्हें नहीं बल्कि आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। अब इसके बाद जैसे ही यह सवाल आतिशी से पूछा गया तो उनकी जुबान से एक शब्द तक नहीं निकला। सवाल को दरकिनार करते हुए आतिशी आगे बढ़ती चली गई। वहीं सोमवार शाम को उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि मैं कल विस्फोटक खुलासा करने जा रही हूं। ऐसे में सबकी नजर अब आतिशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर टिकी हुई थी। वहीं आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। दिल्ली की मंत्री आतिशी मार्लेना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया है कि मेरे एक बेहद करीबी माध्यम से मुझे बीजेपी ज्वाइन करने के लिए अप्रोच किया गया है। मुझसे कहा गया है कि आप अपना पॉलिटिकल करियर बचा लीजिए या फिर जेल जाने के लिए तैयार रहिए। आतिशी ने कहा कि मुझे बताया गया कि आने वाले कुछ ही दिनों में मेरे और मेरे रिश्तेदारों के घर में ईडी की रेड होगी। उसके बाद हम सब लोगों को समन भेजे जाएंगे और उसके कुछ ही समय बाद हमें गिरफ्तार किया जाएगा। मेरे अलावा आप सांसद राघव चड्ढा, सौरभ भारद्वाज, दुर्गेश पाठक को भी गिरफ्तार करने की तैयारी है। आतिशी ने कहा, ईडी ने कल कोर्ट में मेरा और सौरभ भारद्वाज का नाम लिया। उस बयान के आधार पर जो ईडी और सीबीआई के पास पिछले डेढ़ साल से है, ये स्टेटमेंट ईडी की चार्जशीट में भी है। कोर्ट में इसे उठाने का क्या मकसद है? वजह यह है कि बीजेपी को लग रहा है कि केजरीवाल, सिसोदिया, संजय सिंह, सत्येंद्र जैन जेल में हैं, इसके बावजूद आप मजबूत है। अब वो नेक्स्ट लाइन लीडरशिप को जेल में डालने की तैयारी कर रही हैं। ईडी के दावे के मुताबिक दिल्ली के सीएम केजरीवाल ने विजय नागर के बारे में कहा था कि वह मेरा व्यक्ति है, उन पर भरोसा किया जाए। हालांकि ईडी ने दावा किया कि इस पूरी साजिश को विजय नायर और कुछ अन्य लोगों ने साउथ ग्रुप के साथ मिलकर अंजाम दिया है। ईडी का दावा किया है कि विजय नायर अरविंद केजरीवाल और तब के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के लिए काम करता था। अब आगे इस मामले में क्या क्या फैसला सामने आएगा, यह तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल के लिए Janta Darbar News में इतना ही।